दोस्तों नमस्कार। UPPCS 2023 पर्याप्त समय है, जितना समय आपको चाहिए प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा दोनों की तैयारी के लिए, वो समय 2023 के लिए आपको मिला हुआ है। तो इसमें बिल्कुल भी चूक नहीं करना है। क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कहाँ से पढ़ना है, ये सभी अभी डिसाइड करना होगा। आपको एक सही और सटीक रणनीति बनानी होगी और उस रणनीति पर अडिग रहना होगा। भले ही बीच में कोई सुधार की गुंजाइश हो, लेकिन नहीं, आपको इसी पर अडिग रहना है कि नहीं, हम यही पढ़ेंगे, साल भर पढ़ेंगे, बार-बार पढ़ेंगे। अगर इस जिद को आप ठान लेते हैं, यही जिद कर लेते हैं कि नहीं हम यही पढ़ेंगे, बार-बार पढ़ेंगे, और सब कुछ, सारी परिस्थितियाँ आपके अनुकूल हैं पढ़ाई के, तो आप निश्चित रूप से सफल होंगे। कोई सफलता आपकी रोक नहीं सकता है। बाकी ये शॉर्टकट, ट्रिक्स, फिक्स, ये सभी काम आते हैं, लेकिन तब काम आते हैं जब आप पढ़े हो। लॉजिक्स तभी आप लगा सकते हो जब आप पढ़ाई की हो। और पढ़ना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आपको सिर्फ प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं करना है रट के, आपको मुख्य परीक्षा भी क्वालिफाई करनी है, जिसके लिए समय बहुत कम होता है। तो अभी ये राइट टाइम है अपनी पढ़ाई को उस तरीके से करने का। तो आज मैं आपको कुछ ऑथेंटिक स्रोत बताऊंगा जो आपकी तैयारी में काफ़ी आसानी से आप एक तो तैयारी कर सकते हो, दूसरा मुख्य परीक्षा की भी तैयारी साथ-साथ आपकी हो जाएगी। आधा सिलेबस आपका मुख्य परीक्षा का भाई इससे कवर हो जाएगा। पढ़ने का तरीका थोड़ा सा बदल जाएगा प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा के लिए, लेकिन मैटर वही रहेगा। तो बार-बार रिवाइज करेंगे तो प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा एक साथ तैयार होगा आपका। लेकिन प्रीलिम्स के लिए आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स चाहिए ही चाहिए और बहुत सारे फैक्ट्स आपको रटने भी पड़ेंगे। तो आइए एक बार आपको हम बता देते हैं कि क्या आपके पास स्रोत होने चाहिए। तमाम, अ, यूट्यूब से भी, अ, या फिर अपने सीनियर से भी आपने पूछा होगा, लेकिन हमारा भी दायित्व है कि आप लोगों को कुछ ऑथेंटिक बताएं, ऐसे स्रोत बताएं जिनसे लोग जो पढ़ करके क्वालिफाई होते हैं बहुत ईजिली। तो आइए आपका काम थोड़ा सरल बनाने का प्रयास करते हैं। तो पेपर वन, पेपर टू दोनों को डिस्कशन करेंगे यहाँ पे। पेपर वन, पेपर टू इसलिए डिस्कशन करेंगे क्योंकि इस बार काफ़ी लोग उसमें लुढ़क गए हैं, तो वो स्थिति ना आए, आराम से पचास साठ कर लें। बहुत सारे लोग ईजिली कर ले आते हैं हर बार, बिना पढ़े, तैयारी भी करके नहीं आते। ऐसा क्या उनके पास चमत्कार होता है? तो वही चमत्कार होता है जो आपको हम बताएंगे अभी। चलिए पेपर वन हिस्ट्री की सबसे पहले बात करेंगे, हिस्ट्री शुरुआत करेंगे। तीनों हिस्ट्री के लिए, तीनों इतिहास के लिए और विश्व इतिहास के लिए भी, अर्थात जो मुख्य परीक्षा का आपका सिलेबस है, एन सी ई आर टी नौ से बारह हिस्ट्री की आप ले लीजिए।
ठीक है, ये आपके प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा दोनों के लिए, और उसका जो अभ्यास प्रश्न है वो जरूर लगा लीजिएगा, क्योंकि अक्सर वहाँ से प्रश्न उठा देता है आयोग, कोई भी आयोग उठा देता है सीधे एनसीईआरटी से। तो ये दो काम में आएगा, एक तो मुख्य परीक्षा के लिए ऑथेंटिक सामग्री आपके पास होगी, कोई भी आपका एस के पांडे में अगर कोई फैक्ट इधर उधर होता है तो आपको समझ में आ जाएगा, कोई भी फैक्चुअल बुक हो या पी वाई क्यू हो लगा रहे हो तो आपको कोई भी डाउट होगा तो एनसीईआरटी में आप देख सकते हो। तो इसलिए एक ऑथेंटिक स्रोत होगा। दूसरा कि आपकी मुख्य परीक्षा की तैयारी भी फिर, फिर अन्यत्र कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा आपको। तो एनसीईआरटी 9 से 12, एस के पांडे की बुक फैक्ट्स का भंडार है, यहाँ से ज़्यादा फैक्ट पूछेगा तो कोई कर भी नहीं सकता, ये भी ध्यान रखिएगा। इसलिए पर्याप्त फैक्ट्स हैं, मजा आएगा पढ़ने में। एस के पांडे की बुक तीनों ले लीजिएगा। P Y Q previous year questions सबसे महत्वपूर्ण है। मैं बार बार आपको साल भर से, मैं जब से पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब पे तब, तब से मैं कह रहा हूँ कि पी वाई क्यू जरूर लगाइए। कभी कभार ऐसा हो जाता है कि प्रीवियस ईयर कोई क्वेश्चन नहीं पूछता, ऐसा भी होता है, लेकिन फिर भी इनका महत्व कभी कम नहीं होगा। सिलेक्शन पाने में आपका सबसे बड़ा योगदान पी वाई क्यू का रहता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का रहता है। न सिर्फ यूपीपीसीएस बल्कि और भी जो परीक्षाएं आयोग लेता है उन सबको हल करिए आप, तब आप देखेंगे कि हाँ सीधे प्रश्न आ जाते हैं कभी-कभी, और सीधे नहीं आते हैं तो वहाँ से रिलेटेड आते हैं। तो एक जब प्रश्न सॉल्व करेंगे आप बार-बार, अ, वहाँ की व्याख्या एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से वो फिर आप मिस नहीं करेंगे। और लॉजिक और जो ट्रिक्स हैं, एलिमिनेशन मेथड, ये सब अपनाने में बहुत ही मदद करेगा। ठीक है, सिर्फ नॉलेज के बल पे आप परीक्षा पास नहीं कर सकते, न यूपीएससी न यूपीपीसीएस। ठीक, तो पीवाईक्यू ये तीन किताबें आप हिस्ट्री के लिए ले लीजिए, कुछ और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है आपको। जियोग्राफी एनसीईआरटी 9 से 12 ये ले लीजिए। महेश बर्नवाल की पुस्तक तो अपने आप में पर्याप्त है, भारत का भूगोल विश्व का भूगोल दोनों के लिए। लेकिन एनसीईआरटी 9 से 12 का भी अध्ययन आप कर सकते हैं, बहुत पतली पतली बुक्स हैं, बहुत जल्दी समाप्त होती हैं, और इन दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो आपको इजी पड़ेगा। ठीक है, लेकिन मेन फोकस आप महेश बर्नवाल पे करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही संक्षिप्त में सब कुछ दिया हुआ है यहाँ पर, जितना जरूरत है आपको। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना ना भूलें। ये तीन कर लेते हैं तो कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। मानचित्रण भी महेश बर्नवाल में भी बहुत अच्छा दिया है और एनसीईआरटी में भी बहुत अच्छा दिया है, तो ये तीनों, अ, आप पढ़ लीजिएगा। इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन के लिए और आईआर के लिए एनसीईआरटी की 11वीं और 12वीं की पुस्तक, 9-10 की खरीदने की आवश्यकता नहीं है।
ग्यारहवीं और बारहवीं की पुस्तक आप ले लीजिएगा। आईआर का भी बहुत बेहतरीन दिया हुआ है, एक आधार समझने में आपको बहुत मदद मिलेगी, बाकी सब करंट अफेयर्स रहेगा, बहुत ईजिली समझ जाएंगे, बहुत अच्छा आप लिख कर आएंगे। इसके अलावा बृजकिशोर शर्मा की जो कॉन्स्टिट्यूशन आती है, मैं एम लक्ष्मीकांत आप लोगों को नहीं रिकमेंड करूंगा क्योंकि इतना ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है नहीं। बृजकिशोर शर्मा पढ़िए, आपकी सारी जो अवधारणात्मक समझ है, कॉन्सेप्ट, सब कुछ अच्छे समझ में आएगा यहाँ से। इसके अलावा सीएलए की बेयर एक्ट ले लीजिएगा। बेयर एक्ट से आपको विभिन्न अनुच्छेदों को गहराई से पढ़ने में और समझने में मदद मिलेगी। एकदम नया वाला लीजिएगा जो जो संविधान संशोधन के साथ हो, जो नवीनतम संविधान संशोधन हुआ है उसके साथ हो। संशोधनों को खासकर आप बार-बार पढ़िएगा उसमें, और मेन मेन जो अनुच्छेद है जो मैं बता दूंगा कि कौन-कौन से अनुच्छेद आपको प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा दोनों के लिए पढ़ने हैं। और इसके अलावा P Y Q previous year question. Economy के लिए महेश बर्नवाल की ही पुस्तक पर्याप्त है अपने आप में, छठी से बारहवीं की बेस्ट एनसीईआरटी आती इंग्लिश हिंदी दोनों में, आप इसको ले लीजिए, कुछ और पढ़ने की आवश्यकता नहीं, सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा करंट अफेयर्स मैक्सिमम पोर्शन जो आता है, बजट, इकोनॉमिक जो सर्वे है, ठीक है, उत्पादन के आंकड़े हुए, खनिज आदि, ये सभी एग्रीकल्चर हो गया, ये सभी करंट से ज़्यादा आता है। तो करंट अफेयर्स इसलिए मैंने अलग से यहाँ लिख दिया, इकोनॉमी पे विशेष ध्यान देते हैं आप। फिर previous year question, previous year question में जो परंपरागत टाइप के प्रश्न हैं वो आप यहाँ पे आ, सारे हल कर लोगे। तो ये तीन जो स्रोत हैं इकोनॉमी के लिए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए एनसीईआरटी की छः सात आठ, कक्षा छः, कक्षा सात, कक्षा आठ की पुस्तक, नौ दस ग्यारह बारह में इतना गूढ़ आपको अध्ययन नहीं करना है। Six to eighth NCERT, Lucent GK जो है ब्लू वाली, उसका जो साइंस वाला पोर्शन है वो पढ़ लीजिएगा और पीवाईक्यू लगा लीजिएगा, बस इतना आपको साइंस में करना है। इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में आप शंकर आईएएस की जो नोट्स आती है या बुक आती है इंग्लिश में, और परीक्षावाणी की हिंदी वाले ले लें अपनी जो नई नवीनतम आती है, इन दोनों पुस्तकों को आप जरूर पढ़ लें। इंग्लिश वाले शंकर आईएएस का ले लें, हिंदी वाले परीक्षावाणी की ले लें, बेस्ट हैं दोनों अपने आप में। और PYQ previous year question, बाकी करंट अफेयर्स में कवर हो जाता है। मिसलेनियस में आप लूसेंट जीके की जो लिस्टिंग्स हैं उसको अच्छे से कर लें और पीवाईक्यू लगा लें। बहुत ज़्यादा आपको इसमें मिसलेनियस में घुसने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसका कोई और छोर नहीं, इसकी कोई सीमा नहीं है। जितना भी स्रोत बता दे उतना कम है। तो जितना है ये लिस्टिंग्स दी हैं जीके लूसेंट में, वो पढ़ लीजिए। जो दो तीन चार प्रश्न इधर उधर से आते हैं वहाँ से हो जाएंगे। करंट अफेयर्स के लिए प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन, मुझे लगता है कि जिस तरह के प्रश्न अब बन रहे हैं, बेस्ट मैगजीन है आपके लिए। प्रश्न कोई छूटेगा नहीं आपका, तो प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन ले सकते हैं। डेली न्यूज़पेपर कोई भी एक जरूर पढ़िए आपके मुख्य परीक्षा के लिए, आपके थिंकिंग प्रोसेस डेवलप होने के लिए, आपके पास नॉलेज का जो कमी है, नॉलेज वो नॉलेज का भंडार बनाने के लिए, ठीक है, नॉलेज गेन करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए कोई ना कोई न्यूज़पेपर जरूर पढ़िए, एडिटोरियल पोर्शन उसका जरूर पढ़िए। यदि कुछ लगे कि नोट करने लायक है तो उसको नोट भी कर सकते हैं। लेकिन डेली अगर पढ़ रहे हैं तो आप, आपके मन में, आपके दिल दिमाग में कहीं ना कहीं वो घर कर जाएगा, और जब आप ऐसे या कोई प्रश्न का उत्तर लिख रहे होंगे तो वो तुरंत याद आ जाएगा आपको। ये महत्व होता है एडिटोरियल का, तो एडिटोरियल जरूर पढ़िए। या फिर एक और ऑप्शन है कि हम जो महीने में देते हैं आपको, उसमें एडिटोरियल का भी पोर्शन रहता है, उसमें एक प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी है, इस महीने से देना शुरू किया है। उसमें विभिन्न टॉपिक्स हैं मेंस के लिए महत्वपूर्ण, उसको डिस्कस कर देते हैं। इसके अलावा करंट अफेयर्स जो फैक्चुअल हैं वो भी दे देते हैं, तो उसको आप पर मंथ वाला ज़रूर देखें। अभी परसों दो तीन चार दिन पहले दिया था मई माह का, जून माह का जल्दी देंगे दस तारीख के पहले पहले, तो वो भी आप देख सकते हैं। पेपर टू, पेपर टू के लिए मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा किताबें, बहुत सारी चीज़ें उसमें आती हैं, थोड़ा-थोड़ा पढ़ना है, इसलिए आपको अगर बुक रिकमेंड करेंगे तो उसमें से आपको छांटना पड़ेगा, कुछ टॉपिक्स ही उसमें से पूछे जाते हैं, तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस बार Jai Ho Study अर्थात हमारा जो चैनल है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप एक प्रोवाइड करेगा, सी सेट स्पेशल बैच। जो लोग सी सेट में अपने आप को कमज़ोर महसूस करते हैं, सी सेट बहुत ईजिली पास करना चाहते हैं, उनके लिए टेक्निकल पूरी तरह से ग्रुप होगा, जिसमें आपकी वीडियो नोट्स बहुत ज़्यादा नहीं, इतना प्रोवाइड करवा दी जाएगी कि आप 60 से 70 अटेम्प्ट कराएंगे बहुत कॉन्फिडेंटली, और 50 प्लस आपके मार्क्स, मतलब 50 प्लस आपके क्वेश्चन सही हो जाएंगे। तो बहुत कॉन्फिडेंट के साथ साथ आप ये एक्यूरेसी आपकी इतनी आ जाएगी सी सेट के पेपर में कि आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ अभी समझ में नहीं आता है। काफ़ी लोग जो हैं वो अंधाधुंध एकदम, मैं तो देखा हूँ कि सी सेट में आंख मूंद कर लगाते हैं, सिक्का उछाल के लगाते हैं, ठीक है, भगवान का नाम लेकर, वो स्थिति नहीं रहेगी। बहुत कॉन्फिडेंटली उसको हल करके आएंगे। अगर 60-70 करते हैं तो 50 प्लस आपके सही रहेंगे आराम से, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ फिक्स क्वेश्चंस आते हैं, चाहे मैथ हो, मैथ से आप डरते हो, अरिथमेटिक्स से, रीजनिंग से डरते हो, कुछ लोग हैं जो निर्णयन और ये जो कॉम्प्रिहेंशन पोर्शन है इससे डरते हैं, ये नहीं हल करते। इंग्लिश वाला जो कॉम्प्रिहेंशन इतना आसान आता है वो नहीं हल कर पाते हैं। इंग्लिश के जो ग्रामर पोर्शन से जो प्रश्न आते हैं वो नहीं हल कर पाते हैं, डरते हैं इसलिए। तो डर समाप्त होगा प्रैक्टिस से और जो कुछ नियम हैं उनको जानने से। अर्थमेटिक के ऐसे क्वेश्चन आते हैं, सीधे सूत्र, एकदम सीधे साधे लड्डू जैसे, कि सीधे सूत्र पे चीज़ों को निकाल करके रख देना है, पहचानना है कि कौन सी इकाई को कहाँ पर रखना है, बस ये समझना है आपको, बहुत ईजिली हो जाएगा। तो इसके लिए सी सेट के लिए स्पेशल बैच हमारी, मैं इसे ही रिकमेंड करूँगा आपको। बाकी आपके अगर पास कोई स्रोत है, अच्छा स्रोत है, तो उसको मत छोड़िएगा, उससे अगर आपको कॉन्फिडेंस आ रहा है तो, नहीं तो ये हमारा जो है ये माफ़ करिएगा, एक पोर्शन तो छूट ही गया आप लोगों को। यूपी स्पेशल के लिए आप घटना चक्र या टीएमएच की, ये दोनों बुक आप रखिए अपने पास, क्योंकि मुख्य परीक्षा में भी लिखने के लिए टीएमएच ज़्यादा सही है, प्रारंभिक के लिए घटना चक्र ज़्यादा सही है। तो इंग्लिश हिंदी दोनों में आती हैं, आप ले लीजिए इसको, यूपी स्पेशल। और एक पोर्शन है जनगणना का, तो जनगणना के लिए बहुत सारे स्रोत हैं, लेकिन बेस्ट आप परीक्षावाणी वाला ले लीजिए, वो बेस्ट है, ठीक है। परीक्षावाणी की जो आती है जनगणना वाली, वो बेस्ट है, उसको आप ले सकते हैं। तो ये रहा पूरा आपका जो स्रोत है प्रीलिम्स का। जीएस मुख्य परीक्षा के लिए जो जीएस के चारों पेपर हैं, एक वास्ट सिलेबस है, बड़ा सिलेबस है जीएस का। हिंदी निबंध अगर मिला दिया जाए तो और थोड़ा सा वृहत हो जाता है। तो इनको कंक्लूड करके अपने अनुभव के माध्यम से और तमाम जो सिलेक्टेड छात्र हैं उनकी मदद से हमने आपके लिए मटेरियल तैयार किया है हिंदी इंग्लिश दोनों में, तो आप इसका लाभ भी ले सकते हैं चाहें तो। मुख्य परीक्षा के लिए अभी से तैयारी करिए। UPPCS प्रीलिम्स 2023 मुख्य परीक्षा के साथ आप तैयारी कर सकते हैं, अलग-अलग भी तैयारी कर सकते हैं। UPPCS 2022 मुख्य परीक्षा के लिए 1 जुलाई से बैचेस, सारे बैचेस 1 जुलाई से स्टार्ट हैं। प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा 2022-2023 दोनों के। आंसर राइटिंग भी 1 जुलाई से स्टार्ट है। इसके अलावा हिस्ट्री, लोक प्रशासन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और सोशियोलॉजी, इन तीनों विषयों की क्लासेस वैकल्पिक विषय 1 जुलाई से स्टार्ट हैं। अगर कुछ और वैकल्पिक विषय उनके अच्छे टीचर मिलते हैं तो हम ज़रूर ऐड कर देंगे, आप लोगों को बता देंगे।
आर ओ आर ओ जब भी आएगा, बहुत सारे लोग जुड़ना चाहते हैं अभी से, तो उसके लिए कंप्लीट मटेरियल आपको 2023 या 2022 में तो नहीं आने वाला है, 2023 आर ओ का जो आएगा उसके लिए अभी से जुड़ सकते हैं प्रीलिम्स मुख्य परीक्षा के लिए। आर ओ आर ओ वाले, UPPSC के जो आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम होता है उसकी बात मैं कर रहा हूँ। तो ये सभी प्रोग्राम टेलीग्राम पे चलेंगे। ये जो स्रोत बताए हैं इनकी तब आवश्यकता नहीं रहेगी। अगर आप हमारे मटेरियल पढ़ते हैं तो वो ही पर्याप्त रहेंगे, आपको और कुछ पढ़ने की हम बात नहीं करेंगे सिवाय मैगज़ीन के। मैगज़ीन और न्यूज़पेपर आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और आप अपने से जो मेहनत कर सकते हैं इसके अलावा वो करते रहिए। क्यों? क्योंकि जो मैं पढ़ाऊँगा वो आपके बैच में सभी पढ़ेंगे, तो आपको हमसे भी बेस्ट करने का प्रयास हमेशा करना चाहिए। कभी अपने प्रयास को सीमित नहीं, मैं ये नहीं कहूँगा आपको कि प्रयास आपने बंद कर दीजिए, लेकिन पर्याप्तता की बात जब मैं करता हूँ तो मैं उस संदर्भ में करता हूँ कि आप इतना पढ़ करके आराम से सफल हो जाएंगे, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मुख्य परीक्षा हो। उम्दा करने के लिए, रैंक वन में आने के लिए आपको अपने से प्रयत्न करना पड़ेगा। और यही कटु सत्य है, जो लोग भी टॉप करते हैं जरूर कुछ न कुछ, या तो उनके भाग्य में ही इतना, इतना भाग्य ही प्रबल रहता है, अन्यथा कर्म में कुछ न कुछ एक्स्ट्रा रहता है। कोई जनरल ले आता है, कोई केस स्टडी ले आता है, नए नए एग्जाम्पल्स सेट करता है, एग्जाम्पल देता है, ये सब आपको काम करना पड़ेगा। हाँ, एग्जाम्पल कैसे दिया जाए, कहाँ पे कौन सा एग्जाम्पल सूटेबल रहेगा, ये मैं आंसर राइटिंग के दौरान आपको बताऊंगा, ये मैं क्लासेस के दौरान आपको बताऊंगा, वीडियो क्लासेस में बताऊंगा। लेकिन मेहनत आपको करनी पड़ेगी, हमारे ही कंटेंट में मेहनत करनी, जो हम कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाएंगे उसी को रिवीजन करना है, उसी पे मेहनत करना है, उसे और ज़्यादा इनरिच करना है with information and with examples. तो मेहनत करने के लिए अगर तैयार हैं, आत्मनिर्भर बनिए, तो आत्मनिर्भरता हर जगह लाभदायक रहती है। तो यहाँ भी आपको सारे मटेरियल प्रोवाइड करवाए जाएंगे, लेकिन हमारा हमेशा सुझाव रहता है कि हम जो मटेरियल देते हैं वो पूरी तरह से वो एटम बम रहता है, उस बम को जहाँ उसका प्रयोग करेंगे काम करेगा वो, लेकिन उसमें आपको अपनी एनर्जी भी झोंकनी है। क्यों? क्योंकि आपको सर्वश्रेष्ठ साबित होना है, केवल सफल नहीं होना है, सर्वश्रेष्ठ होना है। मतलब टॉप रैंक वन, जब भी सपना देखो रैंक वन का सपना देखो, ये मत सपना देखो पीसीएस क्वालिफाई होना है। रैंक वन का सपना देखेंगे तो ज़रूर रैंक वन आ जाएगी।
बाकी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं। अपने जो भी क्वेरीज़ हैं और भी अगर बात हो तो रख सकते हैं। और व्हाट्सअप है ये नंबर हमारा, इस व्हाट्सअप नंबर पे संपर्क करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। Answer writing, PCS prelims, PCS mains, R O R O prelims, R O R O mains, answer writing programme, sociology, लोक प्रशासन अर्थात पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और हिस्ट्री, इन तीन वैकल्पिक विषयों के अध्ययन से संबंधित जो भी हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं उनसे जुड़ने के लिए आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगली वीडियो में मेंस जीएस के लिए क्या पढ़ें, स्वाध्याय, ये जो हमने आपको सामग्रियां बताई, हमने आपको बताया कि 50% ये आपकी सहायता करेंगे मुख्य परीक्षा में। लेकिन मेंस जीएस के लिए अलग से क्या आप बुक्स रखिए, कौन सी बुक पढ़िए, अगर आप स्वाध्याय करना चाहते हैं तो क्या-क्या आपके पास होना चाहिए, नेक्स्ट वीडियो में हम ज़रूर चर्चा करेंगे। ठीक है, बाकी विकल्प आपके पास हमारा भी है, आप अपना सकते हैं चाहें तो। इसके अलावा UPPCS के टेस्ट भी हैं, टेस्ट के बारे में हमने आपको बताया नहीं। तो UPPCS प्रीलिम्स के लिए, आर ओ आर ओ के लिए जब भी, अ, आर ओ का नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद टेस्ट आपके शेड्यूल्ड होंगे। इसी तरह UPPCS के जो टेस्ट होंगे वो, अ, अगस्त से, जो अगस्त माह, सॉरी सितंबर से जब आपका मेंस हो जाएगा, ये वाला मेंस के बाद स्टार्ट होंगे। बाकी कोर्सेज अभी से स्टार्ट हो जाएंगे 1 जुलाई से। और कोई जानकारी लेनी हो तो कमेंट बॉक्स कमेंट करें या फिर इस व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।